गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। तो चलिए आज के the Hindu editorial vocabulary की शुरुआत करते हैं। वोकैबुलरी के पीडीएफ के लिए आप मुझसे टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़ सकते हैं। मेरे टेलीग्राम ग्रुप का नाम है study with ravi thakur. तो इस डॉक्यूमेंट की जो पीडीएफ है आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगी। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, तो आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर मेरे टेलीग्राम ग्रुप के लिंक को एक्सेस कर पाएंगे। तो आज का जो पहला एडिटोरियल दिया गया है the Hindu का, और आज थोड़ा सा मैंने चेंज भी किया है, वो देख लीजिएगा। मैंने आज एक्सप्लेनेशन नहीं दी है इंग्लिश में, मैंने सिर्फ हिंदी में ही लिखा है और उसकी एक्सप्लेनेशन की जगह, इंग्लिश की एक्सप्लेनेशन की जगह मैंने आपको एक एग्जाम्पल पुट किया है वहाँ पे। तो आप मुझे बताइएगा ये सही है या मैं फिर इंग्लिश की एक्सप्लेनेशन भी लिखूं और साथ में फिर एग्जाम्पल दूं उसके बाद, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो पहला एडिटोरियल दिया गया आज का, उसका हेडिंग आप देख ही रहे हैं, level platforms on new law in Australia. तो ऑस्ट्रेलिया भी पार्लियामेंट है, वहाँ एक विधेयक पास करने की बात कर रहे हैं ऑस्ट्रेलिया में कि जो गूगल है और जो फेसबुक है वो अपने अप, जो दिखाते हैं अपना जो न्यूज़ दिखाते हैं वो, तो वो जो प्रकाशक होते हैं, न्यूज़ देने वाले होते हैं, उन्हें पे नहीं कर-, किया जाता है और वो जो एड का पैसा है, जो रेवेन्यू है, सारा का सारा फेसबुक और गूगल ही रख लेते हैं। तो उसके बारे में ऑस्ट्रेलिया जो है एक, अ, न्यू, एक कानून ला रहा है, इसके बारे में दिया गया पूरा एडिटोरियल कि उस कानून में कहा गया है कि गूगल और जो फेसबुक है उसको कुछ एक निश्चित एक मुश्त राशि देनी होगी प्रकाशक को, जितना भी रेवेन्यू जनरेट होगा। इसके बारे में इसका रिएक्शन भी, अ, गूगल ने तो दे ही, गूगल ने एकदम से दे दिया है रिएक्शन कि अगर उसने, अ, ऑस्ट्रेलिया ने ऐसा किया तो वो अपना जो सर्च इंजन है वो बंद कर देगा ऑस्ट्रेलिया में। तो ये पूरा एडिटोरियल इसके रिगार्डिंग दिया गया है, आप पढ़ सकते हैं जाके। तो चलिए शुरुआत करते हैं। अ, अपना जो पहला वर्ड है आज के एडिटोरियल का वो है क्यू। क्यू यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। क्यू का मतलब होता है किसी चीज़ की तरफ संकेत करना, किसी चीज़ की तरफ इशारा करना, उसे बोला जाता है cue. Your mind will follow the cues your body is giving it, that is called cue. Next word है एमुलेटिंग। एमुलेटिंग यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। एमुलेटिंग का मतलब होता है किसी, किसी का ओबे करना, अनुसरण करना या किसी की तरह काम करना, किसी की नकल करना, उसे बोला जाता है emulating. Such impressive examples of sportsmanship may be rare but they are worth emulating, that is called emulating. Next word है सीवियर। सीवियर यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। सीवियर का मतलब होता है ऐसी कोई स्थिति या ऐसी कोई बात जो बेहद कष्ट देने वाली हो, गंभीर हो, बहुत ज्यादा कठिन हो, उसे बोला जाता है इंग्लिश में severe. She was confronted with severe money problems, that is called severe. मतलब उसे बहुत जो वो सामना कर रहे हैं मनी प्रॉब्लम्स का, बहुत बहुत अधिक मनी प्रॉब्लम का सामना, जो पैसे से संबंधित दिक्कत है, अभाव है, वो सामना कर रही है, that is called, called severe. Next word है इंटरवेंशन। इंटरवेंशन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इंटरवेंशन का मतलब होता है किसी भी काम में हस्तक्षेप करना, किसी तरह का बीच बचाव करना, रुकावट पैदा करना, किसी भी काम को ना होने देना, उसे बोला जाता है intervention. After a certain point medical intervention may be necessary. हस्तक्षेप करना, बीच बचाव करना, that is called intervention. Next word है इंटेंसिफाइड। इंटेंसिफाइड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इंटेंसिफाइड का मतलब होता है किसी भी चीज का प्रबल हो जाना, बहुत ज्यादा तेज हो जाना, उसको बोला जाता है intensified. The department also said that in the next few days this campaign would intensify. तेज करना, प्रबल करना, उसको बोला जाता है इंटेंसिफाइड। नेक्स्ट वर्ड है प्रेसिपिटस। प्रेसिपिटस वर्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। प्रेसिपिटस का मतलब होता है किसी भी चीज का एकदम तेज हो जाना, तीक्ष्ण हो जाना, तीखा होना, उसको बोला जाता है प्रेसिपिटस। जैसे पहाड़ों पे मोड़ होते हैं बहुत ज्यादा तेज, एकदम शार्प, एकदम तेजी से गिरना किसी चीज का, उस कंटेक्स्ट में भी ये वर्ड यूज होता है precipitous. The stock markets precipitous drop frightened foreign investors. एकदम से तेजी से कोई फॉल डाउन हो जाना, तेजी से गिर जाना, उसे बोला जाता है प्रेसिपिटस। नेक्स्ट वर्ड है फ्लॉलेस। फ्लॉलेस यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। फ्लॉलेस का मतलब होता है ऐसी कोई चीज या ऐसी कोई बात, ऐसी कोई स्थिति या ऐसी कोई बात जो कि गलती से रहित हो, जिसमें गलती की संभावना ना हो, त्रुटि रहित होना, या हम इस कंटेक्स्ट में भी यूज कर सकते हैं निर्दोष होना, उसे बोला जाता है flawless. For a high school drop out Shakila speaks flawless English, Hindi, Tamil and Urdu. That is called flawless. Next word है, यहाँ से जो शुरू होता है हमारा दूसरा EDITORIAL शुरू होता है जिसका एडिट जिसका हेडिंग है loss of trust on the trust vote in Puducherry. तो पुडुचेरी में अभी आ, पिछले कल फ्लोर टेस्ट हुआ, जो वहाँ पे जो कांग्रेस कांग्रेस की सरकार है वो अपना बहुमत साबित नहीं कर पाई। तो इसके रिगार्डिंग दिया गया है पूरा EDITORIAL कि किस तरह से कुछ एक एमएलए ने इस्तीफा दे दिया, कुछ बीजेपी में शामिल हो गए। तो ये दूसरा जो EDITORIAL है ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड है, आप इसको भी पढ़ सकते हैं। तो इसी के बेस पे vocabulary का पहला वर्ड है हमारा डिफेक्शन। डिफेक्शन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। डिफेक्शन का मतलब होता है दल बदल लेना, एक एक पार्टी से दूसरी पार्टी में चले जाना, अपना समर्थन वापस ले लेना, या हम बोल सकते हैं किसी तरह का विद्रोह करना, बगावत करना, उसे बोला जाता है डिफेक्शन। विड्रॉइंग सपोर्ट और हेल्प डिस्पाइट एलिजेंस और responsibility, that is called defection. Next word है इमिनेंट। इमिनेंट यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इमिनेंट का मतलब होता है कि हमें कोई लग रहा है कि कोई बात होने वाली है, जल्दी ही घटित घटित होने वाली कोई घटना, कि हमें पहले ही लग रहा है कि ऐसा होगा और ऐसी कोई घटना घटने वाली है, ऐसी बात होने वाली है, उसे बोला जाता है इमिनेंट।
Experts say Bengaluru is on the verge of an imminent water crisis. That is called imminent. Next word है थ्राइव। थ्राइव वहां पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। थ्राइव का मतलब होता है किसी भी चीज का डेवलप होना, विकसित होना, उसका फलना फूलना, उसे बोला जाता है इंग्लिश में thrive. If, if you plant on level ground they will not thrive, that is called thrive. Next word है प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। प्रेसिडेंट का मतलब होता है पहले से हम कोई बात कर रहे हैं और हम किसी पहले जो घटित हो चुकी है कोई घटना या कोई बात, हम उसका उदाहरण दे रहे हैं। पहले से कोई घटित घटना की हम कोई हो चुकी है उसकी हम मिसाल दे रहे हैं, उसका हम उदाहरण दे रहे हैं आगे आने वाले कुछ काम के लिए, उसको बोला जाता है precedent. One should follow the precedents set by the peers, that is called precedent. Next word है कॉन्वेंशन। कॉन्वेंशन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। कॉन्वेंशन का मतलब होता है, अ, हमारे जो रीति रिवाज होते हैं, कोई प्रथा चली आ रही है, प्रथा, परंपरा या रिवाज, उसे बोला जाता है कॉन्वेंशन। कॉन्वेंशन का एक दूसरा मतलब भी होता है बी-, म, लोगों की बैठक बुलाना, मीटिंग बुलाना किसी डिस्कशन के लिए, उसको भी बोला जाता है convention. It is an Indian convention to touch the feet of elders when you meet them. That is called convention. Next word है रिलेंटलेसली। रिलेंटलेसली यहाँ पे एडवर्ब की तरह यूज हुआ है। रिलेंटलेसली का मतलब होता है ऐसा कोई काम जो लगातार चले, निरंतर चले, बिना रुके हुए चलता रहे, उसे बोला जाता है relent, relentlessly. She always questioned me relentlessly, that is called relentlessly. Next word है पर-, परसुएट। परसुएट यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। परसुएट का मतलब होता है कुछ पाने के लिए या कुछ हासिल करने की कोशिश करना, उसे बोला जाता है इंग्लिश में pursuit. His friend was in pursuit of his destiny, that is called pursuit. और आज की the Hindu editorial vocabulary का अंतिम शब्द है एम्बेडेड। एम्बेडेड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। एम्बेडेड का मतलब होता है कोई एक बात या कोई एक स्थिति जिसमें कि सभी पहलुओं को संजो के कर दिया, संजोया गया हो, निहित होना, उसमें सभी बातों का सन्निहित होना, ऐसी कोई स्थिति या ऐसी कोई बात जो सभी, सभी, अ, ओपिनियन है कोई भी या कोई भी बातें हैं, समावेश हो उसमें सभी बातों का, सभी ओपिनियंस का, उसे बोला जाता है एम्बेडेड, निहित होना, सन्निहित होना, that is called embedded. If something such as an attitude or feeling is embedded in a society or system or in someone's personality, it becomes a permanent and noticeable feature of it. That is called embedded. तो ये एम्बेडेड वर्ड आज की the Hindu editorial vocabulary का अंतिम शब्द था। थोड़ा सा मैंने इसमें आज चेंज किया है तो मुझे आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इसके साथ मैंने डिस्क्रिप्शन नहीं लिखा है हिंदी का, आपको एग्जांपल देने की कोशिश की है। तो यदि इस तरह से ही सही है तो मुझे कमेंट करके कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि किस तरह से मैं इसमें ऐड करूं या ना करूं वो इंग्लिश वाला पार्ट। तो आज की the Hindu editorial vocabulary में इतना ही। Thank you, thanks for watching.